नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही serious topic uniform civil code की, saman nagrik sanhita। ये saman nagrik sanhita क्या होता है, Uttarakhand में लागू किया गया है तो इसके क्या मायने हैं, क्या कुछ चीजें बदल जाएंगी, क्या कुछ करना होगा, क्या कुछ नहीं करना होगा, सब कुछ हम लोग बहुत ही आसान भाषा में समझेंगे। तो काफी इंफॉर्मेटिव वीडियो होने वाली है। वीडियो को एक बार से लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और आपसे रिक्वेस्ट है अगर आप चैनल पर नए आए हो तो ऐसी और इंफॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, Uttarakhand के सीएम हैं पुष्कर सिंह धामी और इन्होंने अभी हाल ही में अपनी विधानसभा में यानी Uttarakhand में इन्होंने Uniform Civil Code के लिए एक बिल पेश किया। ये बिल पास भी हो गया क्योंकि Uttarakhand में बीजेपी के बहुमत है, तो ये बिल पास हो गया है। अब Uttarakhand बन गया है टेक्निकली भारत का पहला ऐसा राज्य जो Uniform Civil Code अपने राज्य में लागू किया है। लेकिन ये स्वतंत्र भारत के बाद पहला ऐसा राज्य है जिसने ये लागू किया हुआ है। एक्चुअली में क्या है कि गोवा एक और राज्य है जहां पर पहले से ही Uniform Civil Code लागू है, लेकिन उसको किसी सरकार ने नहीं लागू किया है अभी की, उसको पुर्तगालियों ने लागू किया था। जब पुर्तगाली का वहां का शासन रहा करता था तभी से वो लागू है, इसलिए गोवा पहले से ही था, लेकिन लागू करने वाला पहला राज्य बना है Uttarakhand. चालू तो पहले से गोवा में भी था। देखिए आर्टिकल है Uttarakhand first to clear uniform civil code bill, other state lineup. तो और भी स्टेट आने की यहाँ पर लाइनअप इसलिए लगाया जा रहा है क्योंकि बीजेपी की गवर्नमेंट है, जिन जिन राज्यों में बीजेपी के मैनिफेस्टो में ये चीजें मेंशन है। यहाँ पर बात करते हैं Uniform Civil Code है क्या। तो देखो Uniform Civil Code जिसका hindi मतलब होता है saman nagrik sanhita, यानी सभी के लिए एक समान कानून। एक्चुअली में दो प्रकार के लॉज होते हैं, एक होते हैं क्रिमिनल लॉ, एक होते हैं सिविल लॉ। तो जो क्रिमिनल लॉ होते हैं उसमें जैसे सामान्य लूटपाट हुई, हत्या हो गई, मारपीट हो गया, इन सबसे जुड़े जो भी विवाद होते हैं वो क्रिमिनल लॉ में आते हैं। और जैसे जो एक सिविल लॉ होते हैं, जैसे कि मान लो शादी विवाह का लेकर के कानून या प्रॉपर्टी को लेकर के विवाद, इन सबसे रिलीजियस कोई विवाद, इन सबको सिविल कानून में रखा जाता है। अब सिविल कानून में क्या होता है, कई बार चीजें जो रिलीजियस, जो अलग-अलग रिलीजन्स के रहते हैं उनके अनुसार, उनके लॉज के अनुसार ये डिसाइड किए जाते हैं कि उनको क्या देना होगा डिसीजन। और ये डिसीजन बहुत मायने रखते हैं क्योंकि आप जानते हो सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जो भी एक डिसीजन लेता है तो बाकी वो रेफरेंस बना करके उसी पर डिसीजन लिए जाते हैं। तो ऐसे चीजों में क्या होता है, अलग-अलग धर्म का अलग-अलग लॉज होता है। जैसे आ, मुस्लिम पर्सनल लॉ है, हिंदू मैरिज एक्ट है, जैसे शादी विवाह का अगर बात करें तो हिंदू मैरिज एक्ट है, तो अलग-अलग रिलीजन का अलग-अलग एक्ट है, तो उसी के अनुसार इसमें आती है। जबकि आप देखो अगर कोई क्राइम होता है जैसे कि लूटपाट हुआ, हत्या हुआ, तो उसमें ये नहीं देखा जाएगा सजा सुनाते वक्त कि वो हिंदू है, मुस्लिम है कि क्या है। अगर उसने हत्या की है या कई लोगों का मर्डर किया है, या तो फांसी होगी या तो उम्र कैद होगा, जो भी कोर्ट डिसीजन लेगा वैसा आता है। और वो उसमें कोर्ट ये नहीं देखता है कि आप हिंदू हो कि मुस्लिम हो कि ईसाई हो कि सिख हो।
तो ऐसा ही कानून, क्योंकि उसमें तो बिल्कुल समान है, लेकिन सिविल कानून में यहाँ पर समान कानून नहीं है। अब मोटा मोटा इसी को लेकर के है विवाद। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आमतौर पर क्रिमिनल लॉ और सिविल लॉ दो प्रकार के लॉ होते हैं, दो प्रकार के कानून होते हैं। क्रिमिनल लॉ में चोरी, लूटपाट, मारपीट, हत्या, आपराधिक मामले आते हैं और इनकी सुनवाई के लिए सजा में कोई भी अंतर नहीं किया जाता है, चाहे वो किसी भी रिलीजन का क्यों ना हो। जबकि जो सिविल लॉ होते हैं, सिविल कानून होते हैं, इसमें सजा दिलवाने के बजाय इसमें सेटलमेंट या मुआवजे का भी प्रावधान होता है। इसमें कोशिश की जाती है मुआवजा दे करके, दिलवा करके या सेटलमेंट करवा करके किसी हिसाब से न्याय दिलाया जाए। दो लोगों के बीच अगर मान लो प्रॉपर्टी का विवाद होता है, मानहानि का विवाद होता है, या पति पत्नी के बीच कोई मसला होता है, या पब्लिक प्लेस का प्रॉपर्टी को, को लेकर के कोई विवाद होता है, तो इसको लेकर के कोर्ट जो है वो सेटलमेंट कराती है कि भाई इनका इतना नुकसान हुआ है, आप इतना दे दो, इनकी भरपाई हो जाएगी। जैसे किसी की कोई डिफेमेशन का केस करता है, मानहानि का केस करता है, तो वो आप सुनते होंगे ना कि इतने करोड़ का मानहानि का केस किए या इतने लाख का किए, जितना उसकी पॉपुलैरिटी हो, तो वो सेटलमेंट कराया जाता है। ऐसे ही आप सुनते हो कि प्रॉपर्टी का इतना नुकसान हुआ तो इतनी प्रॉपर्टी की भरपाई की जाएगी। जैसे आप सुनते हो कि कहीं कोई दंगा हुआ, कहीं कुछ हुआ, जैसे अभी आप उत्तर प्रदेश का एग्जाम्पल ले लो कि एक बार दंगा हुआ तो, तो फिर यहाँ पर यूपी गवर्नमेंट ने क्या किया था, जितने भी सीसीटीवी फुटेज में जितने भी तस्वीरें उनकी आ पाई, सबका बड़ा बड़ा सा ऐसे लगा दिए फोटो पोस्टर, उसके नीचे लिख दिए कि आपको इतना भरना है, आपको इतना भरना है, आपको इतना भरना है, क्योंकि आपने पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया हुआ है। ठीक है, तो ये सभी चीजें मतलब सेटलमेंट के जरिए होती है आमतौर पर। ऐसे ही इसमें शादी विवाह वाला भी आ जाता है मामला। शादी विवाह वाले में भी मामले में परंपरा, रीति रिवाज या संस्कृति के अनुसार सब अलग अलग टाइप से करते हैं। जैसे अगर बात करें कि जैसे आपको पादरी दिखेंगे, मुस्लिम्स दिखेंगे, हिंदू दिखेंगे या सिख दिखेंगे या क्रिश्चियंस दिखेंगे, सब में अलग अलग कानून है मैरिज को लेकर के। मैरिज केवल सिर्फ एक मैरिज ही नहीं, मैरिज के अलावा भी उसके आगे की भी जो चीजें होती हैं, जैसे कि एक मैरिज के बाद दूसरी मैरिज करना, जैसे मुस्लिमों में अगर बात करें तो चार मैरिज कर सकते हैं, इसके अलावा हिंदू में एक ही कर सकते हैं। इसके बाद फिर बच्चे पैदा को करने को लेकर के, इसके बाद अगर तलाक देना हो तो फिर क्या किया जाए, तो उनके अलग-अलग कानून होते हैं सबके। तो अब इन सभी चीजों को एक में ही लाया जाएगा Uniform Civil Code के जरिए। अब इसको लेकर के प्रॉब्लम किसको हो रही है? सबसे ज्यादा जो विरोध आ रहा है वो आ रहा है मुस्लिम कम्युनिटी की तरफ से। क्यों ऐसा आ रहा है? मुस्लिम कम्युनिटी का कहना यह है कि अनुच्छेद 25 का ये हनन है। आर्टिकल 25 ये कहता है कि सभी नागरिकों को धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, अपने अपने धर्म के अनुसार वो अपने अपनी चीजें कर सकते हैं। और जो मुस्लिम कम्युनिटी है ये शरिया कानून को मानती है और शरिया कानून के तहत, क्योंकि इनका कहना है कि शरिया कानून जो है वो 1400 सालों से चला आ रहा है, पैगंबर मोहम्मद साहब ने वो शुरू किया था, तो फिर हम लोग उसी को मानेंगे।
अगर हम लोग बात करें शरिया कानून की तो भारत में तो वैसे पूरा लागू नहीं है, भारत में तो संविधान अपना चलता है, लेकिन बहुत सारे देश ऐसे हैं जो शरिया कानून के आधार पर चलते हैं। शरिया कानून के आधार पर अगर आप देखोगे, जैसे वर्ल्ड मैप में आपको यहाँ पर दिख रहा है अपना प्यारा भारत, यहाँ पर नहीं लागू है, यहाँ पर पर्सनली पर्सनल लॉ के रूप में इसे यूज किया जाता है, जैसे मुस्लिम पर्सनल लॉ कहते हैं। बाकी देशों में जहाँ ग्रीन ग्रीन आपको दिख रहा है वहाँ पर शरिया कानून चलता है। जैसे जैसे आप देख लो UAE, Qatar, Pakistan, Afghanistan, Iran, Bahrain, Iraq, मिस्र, Nigeria, Sudan, Saudi Arab, Yemen, Indonesia, Maldives, Malaysia, Brunei, इन देशों में शरिया कानून चलता है। और शरिया कानून जो होता है उसके तहत जो जो भी पैगंबर मोहम्मद साहब ने जो बताए थे अपनी किताब में और जो भी शरीयत कानून जो बनाए थे वही यहाँ पर लागू होता है। संविधान के भाग चार में अनुच्छेद चौवालीस में इस बात का जिक्र है Uniform Civil Code की, saman nagrik sanhita की। इसमें बताया गया है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के आधार पर राज्य जो है देश भर में नागरिकों के लिए एक Uniform Civil Code लागू करने का प्रयास करेगी। तो आपके मन में सवाल आएगा कि सर इतने दिन हो गए फिर लागू क्यों नहीं हुआ? तो एक्चुअली में राज्य का नीति निदेशक तत्व जो है, जिसे आप कहते हो directive principles of state policy, ये एक सरकारों के लिए गाइड मात्र है। मतलब मतलब इसमें सिर्फ ये कहा गया है कि हाँ ऐसा करना चाहिए राज्य सरकारों की, लेकिन इसमें यह भी कहा गया है कि अगर राज्य सरकारें चाहें, अपनी उनकी क्षमता है तभी ये कर सकती हैं, कोई अगर ये नहीं लागू हो रहा है तो इसके खिलाफ वो न्यायालय में नहीं जा सकता है। कोई ये जाकर के नहीं कह सकता है कि जैसे इसमें राज्य के नीति निर्देशक तत्व में ये चीज कही गई है, आप क्यों नहीं अपने सरकार के दौरान चला रहे हो, मैं कोर्ट में जाऊंगा, नहीं जा सकते हो। क्योंकि ये राज्य सरकार को कहा जाता है ठीक है एक आदर्श राज्य सरकार है तो उसको ये ये चीजें करनी चाहिए, लेकिन कोई जबरदस्ती नहीं है, मौलिक अधिकारों की तरह नहीं। वहीं मौलिक अधिकार में क्या होता है कि आपका अगर किसी भी मौलिक अधिकार का हनन हो रहा है तो आप उसको लेकर के कोर्ट में भी जा सकते हो कि हमें ये मौलिक अधिकार नहीं मिल रहे हैं। लेकिन यहाँ राज्य के नीति निर्देशक तत्व में ऐसा नहीं होता है, और भाई किसको सरकार नहीं चलानी है, किसको जीतना नहीं है, तो इसीलिए अभी तक ये लागू नहीं किया गया था क्योंकि इनको सभी का वोट लेना था। तो अभी यहाँ पर Uttarakhand में अगर बात करें तो Uttarakhand में ये कॉन्फिडेंट हैं कि ये जो है लागू करेंगे और कर दिए हैं, मतलब पास हो भी गया है, तो ये इन्होंने लागू कर दिया है। तो राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में अनुच्छेद चौवालीस में इसका जिक्र किया गया है, ये बात ध्यान रखना। यही बात जब पूछा गया गृह मंत्री अमित शाह जी से कि आप क्या लागू करेंगे इसको, तो उन्होंने कहा बिल्कुल, ये तो हमारे हर एक मैनिफेस्टो में है, इसका जिक्र है कि Uniform Civil Code लाया जाए, लेकिन जब अनुकूल दिखेगा तब ये लागू करेंगे। तो अभी ये Uttarakhand में लागू हुआ है, आने वाले समय में और भी जगहों पर लागू हो सकता है, ऐसा उन्होंने कहा हुआ है। अब इतना तो आपको समझ में आ गया कि ये Uniform Civil Code है क्या। अब बात करते हैं इसको लागू हो जाने से क्या-क्या चीजें बदलेगी, खास करके Uttarakhand में। अभी Uttarakhand में जो है ये पास हो गया है, तो जब ये लागू हो जाता है तब यहाँ पर क्या-क्या चीजें बदल जाएंगी। तो यहाँ पर देखो, ये जो Uttarakhand का जो ये ड्राफ्ट तैयार हुआ इसके लिए ऐसा नहीं है कि ये अपने मन से आकर के तैयार कर दिए, इसके लिए इन्होंने चार खंडों में सात पेज का ये ड्राफ्ट बनाया। दो दशमलव तीन तीन लाख लिखित फीडबैक ऑनलाइन लिए गए, यानी लोगों से फीडबैक भी मांगा गया था कि अगर ये लागा, लागू किया जाए तो क्या चीज़ें आपके हिसाब से होना चाहिए। तो उसमें जो लोगों के फीडबैक आए उसको रीड करके जो लागू करने लायक था वो चीज़ें ऐड की गई, जो लोगों की प्रॉब्लम्स थी या जो लोगों के सजेशंस थे वो इसमें लाया गया। साठ हजार से ज़्यादा लोगों से बातचीत करके ये ड्राफ्ट तैयार किया गया और सत्तर से ज़्यादा पब्लिक मीटिंग्स इसकी हुई। इसके बाद ये ड्राफ्ट बना और ये ड्राफ्ट जो है अब फिर फाइनल करके Uniform Civil Code के रूप में लाया गया बिल में, और वो बिल जो है वो पास हो गया Uttarakhand की विधानसभा में। अब बात आती है क्या-क्या चीजें बदली जाएँगी, मतलब क्या-क्या चीजें अब बदल जाएँगी Uttarakhand में। तो अब Uttarakhand में देखो समान संपत्ति का अधिकार होगा, यानी बेटे और बेटी दोनों को संपत्ति में समान अधिकार मिलेगा। संपत्ति का जब भी बंटवारा होगा तो बेटा और बेटी को समान रूप से मिलेगा, इससे फर्क नहीं पड़ेगा कि वो किस कैटेगरी के हैं। दूसरी बात, मौत के बाद संपत्ति, अगर मान लो माता या पिता की किसी की मृत्यु हो जाती है तो फिर, या किसी व्यक्ति की भी मौत हो जाती है तो Uniform Civil Code के तहत उस व्यक्ति की संपत्ति को पति पत्नी और बच्चों में समान रूप से वितरित करने का अधिकार दिया जाता है। अगर माता पिता हैं, अगर मान लो व्यक्ति के माता पिता जीवित हैं तो उनके माता पिता के भी संपत्ति को समान अधिकार मिलेगा। पहले केवल माता को दिया जाता था, लेकिन अब माता के साथ पिता को भी मिलेगा, यानी कि समान संपत्ति का बंटवारा सभी में होगा अगर परिवार के सदस्य हो तो। समान कारण पर ही तलाक मिलेगा। देखो तलाक को लेकर के और लिव इन रिलेशनशिप को लेकर के, इसको लेकर के खूब चर्चा हो रही है और इसको डिटेल में समझना है। देखिए समान कारण पर ही तलाक मिलेगा, मतलब पति पत्नी के बीच में अगर तलाक होने जा रहा है तो दोनों को जो कारण जो, जो बता रहे हैं उनका कारण एक ही होना चाहिए, है ना, कि ये नहीं कि इनको दूसरी प्रॉब्लम है, इनको दूसरी चीज की प्रॉब्लम है तब तलाक नहीं मिलेगा। केवल एक पक्ष के कारण देने पर तलाक नहीं मिलेगा, दोनों को आधार और कारण एक जैसे होने चाहिए तभी तलाक मिलेगा। इसके बाद लिव इन रिलेशनशिप, ये एक बड़ा मुद्दा है। लिव इन रिलेशनशिप पहले समझिए क्या, क्या चीज है। देखो अगर एक लड़का और एक लड़की वयस्क अवस्था में है और एक ही जगह पर एक साथ रहते हैं लेकिन शादी से पहले रह रहे हैं, तो यहाँ लिव इन रिलेशनशिप जो होता है इसके तहत भी Uttarakhand सरकार ने ये एक्ट लाया हुआ है। इसमें जो इसमें कुछ परिवर्तन किए हुए हैं। इसमें क्या कहे हैं कि अगर कोई लड़का और लड़की लिव इन में रह रहा है तो उसको रजिस्ट्रेशन करवाना होगा अपने। अब ऐसा नहीं रजिस्ट्रेशन इसके लिए बहुत ज्यादा दौड़ भाग करनी होगी, एक सिंपल सा एप्लीकेशन लिख करके अपने पास के किसी रजिस्ट्रार के पास जाकर के एक सेल्फ डिक्लेरेशन देना होगा। ऐसा इसलिए किया गया है जिससे ये सरकार की नजर में आ जाए कि हाँ ठीक है ये चल रहा है। उसके बाद अगर ऐसा नहीं करते हैं, और वो भी लिव इन रिलेशनशिप में आने के एक महीने के अंदर ही ऐसा करना होगा, अगर ऐसा नहीं करते हैं तो छह महीने तक की सजा भी हो सकती है।
और जब लिव इन रिलेशनशिप से हट रहे हैं, मतलब छोड़ रहे हैं, तब भी जाकर के इन्फॉर्म करना होगा रजिस्ट्रार के पास कि देखो अब हम लिव इन रिलेशनशिप में नहीं हैं। तो ये सेल्फ डिक्लेरेशन टाइप का होगा, बस सिंपली एक एप्लीकेशन लिख करके देना होगा और ये Uttarakhand में अभी है, ठीक है ना, ध्यान रहे ये बात, ये चीजें अभी बताई जा रही है जो ये Uttarakhand में क्योंकि Uniform Civil Code लागू किया गया है तो अभी Uttarakhand के लिए है। आने वाले समय में अगर मान लीजिए और कोई राज्य लागू करता है Uniform Civil Code, तो इसमें परिवर्तन भी हो सकता है, मतलब वो राज्य अपने अनुसार ड्राफ्ट तैयार कर सकता है ना। भाई देखो ये Uttarakhand की बात है, Uttarakhand ने अपने राज्य विधानसभा में लाया हुआ है, तो और जब दूसरा कोई राज्य आएगा तो उसमें हो सकता है कि कुछ चीजों में कुछ परिवर्तन भी आपको देखने को मिल जाए। तो अभी आप Uttarakhand का देखिए, इसमें अनुसूचित जनजातियों को छूट दी गई है, एसटी यानी कि शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो होते हैं उनको छूट मिली है। इसके अलावा इसके अलावा अगर मान लीजिए लिव इन रिलेशनशिप के दौरान कोई बच्चा पैदा हो जाता है तो ऐसे में क्या होता था कि उसे उसे कोर्ट एक्सेप्ट नहीं करती थी, उसे किसी का नाम नहीं दिया जाता था लीगल, तो वो कहते हैं ना एक टर्म है नाजायज टाइप का, तो वो हो जाता था। लेकिन अब यहाँ पर अगर कोई बच्चा पैदा होता है लिव इन रिलेशनशिप के दौरान, मतलब शादी से पहले, तो फिर क्या होगा कि लिव इन में रहने वाले कपल की जिम्मेदारी ही होगी उस बच्चे की। साथ ही साथ दोनों को उस बच्चे को अपना नाम भी देना होगा और इससे राज्य में हर बच्चे को पहचान मिल पाएगी, कोई भी बच्चा नाजायज बच्चा नहीं कहा जाएगा। ओके, तो आपने जाना कि Uttarakhand में जो ये Uniform Civil Code लाया गया है इसके क्या मायने हैं और इसको लागू करने के बाद क्या चीजें बदल जाएंगी, किन-किन चीजों में अब से वही पुराना नियम लागू रहेगा, किन-किन चीजों में दूसरा नियम लागू होगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। साथ ही साथ आपकी कोई भी राय है इस मुद्दे को लेकर के आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, मैं आपके सभी के कमेंट्स पढ़ता हूँ। अगर आपको हमसे जीएस पढ़ना है, किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो जीएस सफलता 3.0 आप हमारा ले सकते हो। 15 महीनों की वैलिडिटी के लिए है और अभी के लिए अगर आप लेते हो तो आपको 20% का इस पर डिस्काउंट भी दिया जा रहा है। जाकर के MJT ऐप पर आप इसे प्राप्त कर सकते हो। इसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी और इसके अलावा polity, economy, current affair, static GK, विज्ञान और कंप्यूटर सब कुछ इसमें पढ़ाया जा रहा है मेरे द्वारा। आप यहाँ पर 3.0 बैच ले सकते हैं MJT ऐप पर जाकर। MJT ऐप कहाँ मिलेगा? गूगल प्ले स्टोर पर जाइएगा, MJT ऐप लिख करके सर्च कीजिएगा और किसी भी सहायता के लिए MJT ऐप पर ही आपको जगह जगह व्हाट्सएप का आइकन मिलेगा, वहां से क्लिक करके सीधे आप हमारे तक पहुंच जाएंगे और वहां पर आपकी पूरी सहायता की जाएगी। अगर आपको कोई भी बैच लेना है तो आप यहां से जाकर के ले सकते हैं। Thank you so much, मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।